और यातायात के क्षेत्र में जागरूकता लाने का प्रयास किया है, उनको हम बहुत बहुत बधाई देते हैं, धन्यवाद देते हैं उनके सहयोग के लिए। अभी आप लोग हमारे डिप्टी सीएम को सुने, हमारे प्रदीप गुप्ता जी बता रहे थे कि पूरे देश में डेढ़ लाख से ज्यादा लोग सड़क दुर्घटना में बेमौत मारे जाते हैं और हमारे छत्तीसगढ़ का आंकड़ा है इस साल का, लास्ट ईयर का, 2023 का कुल तेरह हजार चार सौ निन्यानवे एक्सीडेंट के केस हुए, जिसमें से पांच हजार नौ सौ चौहत्तर लोगों की मृत्यु हुई है। और यातायात के नियमों का पालन नहीं करने के कारण कैसे बेसमय लोग काल के ग्रास में चले जाते हैं, हम लोग लघु फिल्म में देखे हैं। और सबको मालूम है कि थोड़ा सा लापरवाही के कारण कितने घरों का चिराग बुझ जाता है, कितनी महिलाओं का सिंदूर लूट जाता है, किसी परिवार का इकलौता बेटा एक्सीडेंट में मारा जाता है तो उस परिवार का वंश ही खत्म हो जाता है। हेलमेट नहीं लगाने से सिर पर चोट आती है और ज्यादातर मौत उसी से होता है। और ये सब हमारा परिवहन विभाग, यातायात पुलिस, ये सब अवेयरनेस का काम चलाते रहते हैं। लेकिन हम लोगों को भी स्वयं सोचना है कि हम लोग भी यातायात के नियमों का पालन करें। आजकल ज्यादातर एक्सीडेंट ये मोबाइल, मोबाइल भी एक कारण है। लघु फिल्म में हम लोग देखे कि वाहन चलाते हुए मोबाइल से बात करने का क्या अंजाम होता है। नशा के सेवन के बाद भी वाहन चलाने से क्या दुर्दशा होती है। तो ये सब छोटी-छोटी बात है, लेकिन बहुत बड़ा दुर्घटना का ये सब कारण बन जाता है। तो निश्चित रूप से आज का ये कार्यक्रम हमारे लोगों को जागरूक करने का एक मील का पत्थर साबित होगा और मैं चाहूंगा कि इस तरह का कार्यक्रम आगे भी होता रहे, होते भी रहता है।
और हम सब लोगों का प्राण बहुत कीमती है, तो इसलिए हम लोग यातायात के नियमों का पालन करें। और ये कार्यक्रम के आयोजन के लिए फिर से मैं परिवहन विभाग का धन्यवाद करते हुए अपनी बात समाप्त करता हूं। जय हिंद, जय छत्तीसगढ़।